Hello friends, welcome back to my channel. Friends, I am doctor Sonia Singh and you are seeing my YouTube channel. Friends, ये तो आप सभी जानते हैं कि आजकल विभाग की ओर से सभी टीचर्स के लिए मोहल्ला क्लास चलाना अनिवार्य हो गया है और सभी टीचर्स को एक रोस्टर बनाकर गांव में मोहल्लों में जाकर बच्चों को पढ़ाना होता है, जिसका मुख्य उद्देश्य ये है कि जो विद्यालय में बच्चे नहीं आ पा रहे हैं उन्हें सभी को हम एजुकेशन दे सकें। और फ्रेंड्स, मैं आज आपको ये बताऊंगी कि ई पाठशाला पंजिका और मोहल्ला पंजिका किस तरह से एक दूसरे से अलग है और हमें यह नए तरीके से कैसे बनानी है, क्योंकि अभी हम थोड़ा कंफ्यूजन में है कि हम Mohlla pathshala रजिस्टर कैसे बनाएं और उसमें हमें कौन-कौन से कॉलम रखने हैं। तो मैं आज आपको डिटेल्स में वो सब बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो स्किप किए बिना कंप्लीट देखिएगा, जिससे कि मेरी वीडियो का लिंक आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको दिखा रही हूँ कि जो मैंने ई पाठशाला पंजिका बनाई है वो मैंने किस तरह से बनाई है। सबसे पहले मैं आपको थोड़ा स्पीडली बताऊंगी, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। वैसे मैंने इस पर वीडियो पहले भी बनाई है, पर मैं आपके हेल्प के लिए एक बार इसे फिर रिवाइज कर रही हूँ। देखिएगा, इस तरह से तो हमने e पाठशाला रजिस्टर को मेंटेन किया है। यह रजिस्टर हमें अभी भी कंटिन्यूअस चलाना है, क्योंकि हमें व्हाट्सएप और स्कूल में जो स्टूडेंट और अभिभावक हमारे पास काम लेने के लिए आते हैं वो हमें इसी रजिस्टर में शो करना होगा। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि मैंने ये किस तरह से मेंटेन किया हुआ है। तो अब मैं आपको दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, अब हमें मोहल्ला पाठशाला की पंजिका मैं आपको दिखाऊंगी कि इससे किस तरह से वो डिफरेंट है। यहाँ पर मैंने मोहल्ला पाठशाला का टाइम टेबल बनाया हुआ है, यह मैंने अपने अकॉर्डिंग बनाया है। मंडे, ट्यूसडे जिस अभिभावक के यहाँ हमें जाना है हमें उसका नाम लिखा हुआ है और इसका टाइम मैंने 12 बजे से 1 बजे तक लिया है, लेकिन अब विभाग की ओर से 12 बजे से इसका टाइम 2 बजे तक निर्धारित किया गया है, जिससे कि निरीक्षण आसानी से हो सके। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको दिखा रही हूँ, इसमें मैंने date, class, subject, sharing topic और शेयरिंग मीडियम, प्लेस और स्टूडेंट नेम। फ्रेंड्स, ये इस तरह से ये पाठशाला पंजिका में अगर हमारी क्लास में 20 स्टूडेंट्स हैं और 5 स्टूडेंट व्हाट्सएप से, उम, टॉपिक्स कवर कर रहे हैं और 10 स्टूडेंट्स स्कूल में आकर वर्क ले रहे हैं, तो फाइव, 15 स्टूडेंट्स हुए। और उसके बाद जो हमारे 5 स्टूडेंट ना तो व्हाट्सएप से जुड़े हुए हैं और ना ही वह स्कूल में आ पा रहे हैं, तो उनके लिए हमें मोहल्ला क्लास चलानी होगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने मोहल्ला क्लास के स्टूडेंट्स के नाम शो किए हैं, बट अभी विभाग की ओर से एक नए दिशा निर्देश जारी हुए हैं, जिसमें हमें जहाँ पर हम मोहल्ला क्लास चलाते हैं उन अभिभावक के सिग्नेचर कराने हैं और बच्चों के भी हमें उसमें सिग्नेचर कराने हैं। तो आप देख सकते हैं रजिस्टर जो मैं आपको दिखा रही हूँ, जो मैंने मोहल्ला पाठशाला का बनाया हुआ है, इसमें मैंने दिनांक, क्लास, सब्जेक्ट, टॉपिक और शेयरिंग मीडियम, मोहल्ला पाठशाला का स्थान जो प्लेस जहां पर हम मोहल्ला पाठशाला चला रहे हैं, उसके मुखिया का नाम व उनके हस्ताक्षर के कॉलम बनाने होंगे और इसमें हस्ताक्षर और छात्र छात्रा का नाम हमें ये भी शो करना होगा। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने 1 फरवरी 2021 को क्लास सेकंड के लिए मैं आपको दिखा रही हूँ। इसमें मैंने हिंदी में बच्चों को सहज जो बच्चों के लिए कहानियाँ की बुक्स आई हैं वो मैंने उसमें बंदर का चश्मा चैप्टर बच्चों को पढ़ाया है। तो यह इसमें शेयरिंग मीडियम में हम देखेंगे कि मोहल्ला पाठशाला के द्वारा हमने बच्चों को यह पढ़ाया है और मोहल्ला पाठशाला का स्थान व मुखिया का नाम क्या है। तो मुखिया का नाम मैंने लिखा है मनोज का घर, और हमें यह भी दिखाना होगा कि यह घर किस मेन जगह पर स्थित है। तो मैंने उसमें लिखा है मंदिर के पास, क्योंकि गांव में एक मंदिर है उसके पास मनोज का घर पड़ता है। तो उसमें हमें मनोज के साइन भी कराने होंगे और अगर मनोज अवेलेबल नहीं है तो उसके किसी फैमिली मेम्बर के हम इसमें सिग्नेचर करा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें हस्ताक्षर छात्र छात्रा, तो इसमें हमें स्टूडेंट जितने भी हमारे पास अवेलेबल हैं तो वो स्टूडेंट्स के नेम हमें यहाँ पर उनके सिग्नेचर कराने होंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं मैंने हिंदी मैथ, उसके बाद मैंने योग या एक्सरसाइज में बच्चों को ताड़ासन और ऊर्ध्व ताड़ासन, ये मोहल्ला पाठशाला में बच्चों को एक्सरसाइज कराई है। तो यह भी मैंने लिखा है मनोज के घर और उसके सिग्नेचर कराए हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें बच्चों के सिग्नेचर भी आप देख सकते हैं। तो ये आपको करवाना कंपलसरी है, क्योंकि पहले हम अपने रजिस्टर में बच्चों के नाम लिखते थे, जो अब निरीक्षण के समय जो अधिकारी गण आते हैं उन्होंने कहा है कि बच्चों के सिग्नेचर कराना जरूरी है। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको दिखा रही हूँ 2 फरवरी 2021 की डिटेल्स। इसमें चैप्टर मेला हिंदी में और मैथ्स में घटा के प्रश्न और क्राफ्ट में कलर पेपर से बच्चों को फूल बनाना सिखाया गया। तो यह मोहल्ला पाठशाला अमित का घर, इस तरह उनके सिग्नेचर कराए हैं और जो बच्चे वहाँ पर पढ़ने के लिए आए उनके इसमें सिग्नेचर कराए गए हैं। तो फ्रेंड्स, ये लेटेस्ट रजिस्टर मैं आपको दिखा रही हूँ जो आपको इस तरह से मेंटेन करना होगा। तो फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं। तो आपको अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.